डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, अगर आप लोग वास्तविक रूप में हिंदू हैं तो ये वीडियो शेयर किए बिना आप लोग नहीं रह पाएंगे। फ्रेंड्स, एक बात मुझे पूछनी है, आप लोगों का डाउट क्लियर हो जाएगा इस बात को सुनने के बाद। अगर आप सचमुच में हिंदू हैं तो उस उस मार्ग पर आप लोग क्या करते हैं या फिर उस मार्ग में आप लोग कितना ज्ञान रखते हैं? जी हाँ फ्रेंड्स, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि आप लोगों में से कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने Geeta Press Gorakhpur का नाम नहीं सुन रखा है। अगर नहीं सुना है आप लोगों ने तो फ्रेंड्स कुछ डाउट है कि आप लोग किस दिशा में जा रहे हैं। फ्रेंड्स, Geeta Press Gorakhpur जो है, वहाँ उस गीता प्रेस में जितने भी हिंदू धार्मिक ग्रंथ हैं वो सभी प्रकाशित होते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि वो लोग केवल कागज़ का और उसकी प्रिंटिंग का शुल्क लेते हैं और किताबें और धार्मिक ग्रंथ सस्ती से सस्ती उपलब्ध कराते हैं ताकि ये सब धार्मिक ग्रंथ जनसाधारण तक पहुंचकर उनका कल्याण कर सकें। क्योंकि ये जो धार्मिक ग्रंथ हैं, मैं हिंदू धर्म की बात कर रही हूँ फ़िलहाल, उसमें जो भी आप पुस्तक हैं, कोई भी पुस्तक उठाएंगे, चाहे आप वेद पुराण उठाएंगे, चाहे आप रामचरितमानस उठाएंगे, चाहे आप भगवत गीता उठाएंगे या फिर और छोटी बड़ी जो भी पुस्तकें आप उठाएंगे, उसमें से एक भी स्टेटमेंट, एक भी शब्द ऐसा नहीं होगा जिसमें कोई गलत बात कही गई है या फिर गलत बात सिखाई गई है। तो बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है कि हम लोग भी इन्हें पढ़ने में रुचि दिखाएं। लेकिन फ्रेंड्स, अक्सर ऐसा होता है कि माँ बाप खुद ही ऐसे हैं, गंदी गंदी चीज़ें फ़ोन में खुद देखते हैं और अपने बच्चों को भी दिखवाते हैं। आप अपने बच्चों को नहीं भी दिखवाएंगे ना तो वो आपको देखकर आपके नक्शे कदम पे चल के वो भी वही गलत सलत चीज़ें देखेंगे, गलत सलत चीज़ें पढ़ेंगे, गलत सलत चीज़ों में इंटरेस्ट लेंगे। क्योंकि जब जब फैक्ट्री ही, जब फैक्ट्री में ही प्रॉब्लम हो तो वहाँ से प्रोडक्ट कहाँ से अच्छा निकलेगा। तो फ्रेंड्स, मैं बात कर रही हूँ Geeta Press Gorakhpur से पुस्तकों को ज़रूर मंगवाने की, कि अगर आप लोग दो चार किताबें भी वहाँ से ख़रीदेंगे तो ना केवल आपका कल्याण होगा बल्कि बल्कि कुछ दान पुण्य ही आपके हाथों हो जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, वो लोग जो भी किताबें उपलब्ध कराते हैं बहुत ही सस्ते में, उसमें अपना प्रॉफिट नुकसान नहीं देखते। और दूसरी बात, जो सबसे बड़ी बात है फ्रेंड्स, जो गीता प्रेस की किताबें होती हैं उनमें इतने शुद्ध शब्द लिखे होते हैं, इतनी शुद्ध चौपाई लिखी होती हैं, आप में से कोई भी उसमें से जो थोड़ा बहुत भी जानता होगा या फिर जो बहुत कुछ भी जानता होगा वो उसमें से मिस्टेक नहीं ढूंढ सकता। लेकिन गीता प्रेस के अलावा अगर और भी कोई किताबें हैं जिनमें चौपाइयाँ लगी हैं, को रामचरितमानस की किताब या फिर कोई भी किताब है गीता प्रेस से अलावा, अगर गीता प्रेस के अलावा कहीं और से मंगाई गई किताब है, आप नॉर्मल किताब भी समझ सकते हैं, कोई व्रत कथा की किताब क्यों ना हो, तो उसमें आप पाएंगे कि जिसे थोड़ा बहुत भी पता होगा उसमें शब्दों की गलती होगी, उसमें श्लोक की गलती होगी, उसमें मंत्रों की गलती होगी, उसमें दुनिया भर की गलती होगी, कम से कम दस बारह मिस्टेक तो वहीं ढूंढ लेगा जो थोड़ा बहुत भी जानता होगा। लेकिन गीता प्रेस की किताबों में ऐसा नहीं है, वहाँ पर इतने ज्ञानी लोग बैठे हैं कि वहाँ पर एक जब सैंपल एक जब सैंपल निकलता है तो उसके बाद तीन तीन चार चार लोग उसकी जांच करते हैं। उसके बाद जो मिस्टेक्स होती हैं उन्हें अंडरग्राउंड किया जाता है और उसके बाद उसके बाद दोबारा उन्हें छपाया जाता है। तो जिस वजह से उसमें जो मिस्टेक्स की संभावना है वो एकदम ना के बराबर है, बल्कि नहीं है। और जो भी चीज़ें हैं वो आप लोगों के कल्याण के लिए काफ़ी हैं। तो हिंदू होने के नाते आप लोगों को आप लोगों को इससे बढ़ावा देना चाहिए। और मेरा ये वीडियो एक छोटा सा माध्यम है geeta press का प्रचार और प्रसार करने का। तो फ्रेंड्स, मैं आपको ये किताब दिखाने जा रही हूँ। ये एक आध्यात्मिक कहानियों की किताब है और दरअसल में ये, ये जो योगी लोग हैं उनके क्या नियम होते हैं, इसमें उन सब के बारे में लिखा गया है कि एक योगी के जीवन में क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी हैं। अब मैंने योगी नाम ले लिया तो उसका मतलब ये नहीं कि खाली जिन्हें योग से मतलब हो वही इन्हें इसे पढ़ें, बल्कि जो नॉर्मल लोग भी हैं, अगर इसमें से, इसमें जो 10-12 कहानियाँ हैं, 10-12 महाव्रत हैं, उसमें से अगर किसी एक व्रत को, किसी एक चीज़ को भी उठाते हैं, किसी एक बात पर भी कायम रहते हैं, तो समझ लीजिए कि वो उनका जीवन सफल है। ये किताब जब आप पढ़ेंगे तो आपको मेरी बात समझ में आएगी, क्योंकि केवल सुनने से और केवल एक बार पढ़ने से ही आप लोगों को समझ में नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स, ये जो कहानी है आध्यात्मिक आध्यात्मिक कहानियाँ हैं, वो सुदर्शन सिंह चक्र जी की लिखी हुई हैं और वो एक महान भक्त थे और अभी तो वो इस जीवन, अभी तो वो इस जीवन में नहीं है, इस जीवन की डोर से मुक्त हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें 10 कथाएँ हैं और इसमें योग दर्शन के दो प्रारंभिक सोपान, 5 यम यानी कि अहिंसा, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, ये सब जो चीज़ें हैं, सत्य, ये सब जो चीज़ें हैं, इसके अलावा जो नियम हैं वो सब, जैसे संतोष और शौच का नियम, तपस्या, स्वाध्याय, ये सब जो नियम हैं, इन्हें इतनी अच्छी तरह से कहानी के माध्यम से समझाया गया है कि जब आप इसे पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये कहानियाँ ना केवल दिल को छू जाने वाली हैं, बल्कि इन सभी कहानियों से आपको कुछ इतना अच्छा सीखने को मिलेगा कि आप, आप सोचने पर विवश हो जाएंगे कि ये आपने पहले क्यों नहीं पढ़ा। फ्रेंड्स, इसमें से एक कहानी जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, वैसे तो उसकी सारी ही कहानियाँ अच्छी हैं, लेकिन एक कहानी जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी वो आपको इसलिए पसंद आएगी क्योंकि मेरा दावा है उस कहानी को सुनने के बाद, उस कहानी को सुनने के बाद आप में से कोई ऐसा नहीं होगा जो अपने मन में ये भाव लाएगा कि मैं ऊंचे कुल का हूँ और सामने वाला नीचे कुल का है, वो अछूत है, मैं उसे नहीं छू सकता। इस तरह की चीज़ें, इस तरह की जो बातें हैं, उसका फ़र्क ये कहानी ख़त्म कर देगी। वो कहानी मैं आपको अगले वीडियो में ज़रूर सुनाऊंगी। लेकिन फ्रेंड्स, सबसे पहले मेरा आपसे विनम्र निवेदन है कि आप लोगों में से जिससे, आप लोगों में से जिसमें सामर्थ्य हो वो geeta press से खुद भी कुछ ना कुछ किताब ज़रूर मंगवाएं। अगर आप किसी को ऐसा गिफ्ट देना चाह रहे हैं तो उसे ज़रूर दीजिए फ़ोन के मुकाबले, क्योंकि अक्सर बच्चे, छोटे-छोटे बच्चों।